नमस्ते दोस्तों मैं सोनिया गोयल ईकुंजी चैनल पर आपका स्वागर करती हूँ मैं एक ब्यूटीशन और आयरवेद स्कॉलर हूँ ब्रेस्ट साइज यानि इस तनों का साइज कम करने का एक बहुत एफेक्टिव घरेलुनुस का अद्रक और शहत से बनाना आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ तो दोस्तों आईए देखते हैं कि breast size यानि कि इस तनों का size कम करने के लिए हमें अद्रक और शहत को use कैसे करना है इसके लिए आपको कदू कस की हुई एक चमच अद्रक लेनी है और फिर इसे लगबग एक कप पानी में डाल कर उबालना है इस अद्रक वाले पानी को medium आच पर करीब 10 मिनट तक उबलने दीजिए ताकि अद्रक के सारे गुं इस पानी में आ जाएं अब 10 मिनट बात इस अद्रक वाले पानी को चलनी से छान लीजिए और इसमें अपने स्वात के हिसाब से शेहट डाल कर अच्छी तरह मिला लीजिए अद्रक वाली चाय बनकर तयार हो गई है इसे धीरे धीरे सिप करते हुए ठीक उसी तरह पीना है जिस तरह आप सुबह उठकर चाय पीते हैं अद्रक की ये चाहिए ना तो ज़्यादा गर्म होनी चाहिए और नहीं एकदम ठंडी होनी चाहिए ये ऐसी होनी चाहिए किसे आराम से पिया जा सके दोस्तों अद्रक हमारे शरीर से यानि कि हमारी बॉडी से फैट को कम करने का काम करती है क्योंकि अद्रक में पोटेशियम और फासफोरस होता है जो हमारे फैट को कम करने में काफी helpful होता है अब बॉडी से fat कम होने लगेगा तो इस तनों का size भी कम होने लगेगा क्योंकि इस तनों का size यानि कि breast size तभी बढ़ता है जब अधिक मोटापा होता है या फिर बॉडी में estrogen level high हो जाता है अध्रक और शहद वाली ये चाय आपको रोजाना दिन में 3 बार सुबा, दोपहर और शाम को पीनी है लेकिन अगर आप working woman है तो आप इसे सुबा, शाम और रात खो भी पी सकती है इस चाय को रोजाना कम से कम 15 दिन जरूर पीना है 15 दिन बाद आप analysis करें, जब 15 दिन में आपको महसूस होने लगे कि इस home remedy से आपको फायदा होने लगा है तब आप इसे अपनी जरूरत के हिसाब से 15 दिन के बाद आगे भी continue कर सकती हैं ताकि आप मन जहा breast size achieve कर सकें breast size कम करने का इतना सरल घरेलुन उसका जरूर यूज करके देखिए आप सबी स्वस्त रहें और खुश रहें, ऐसी विशेश के साथ आप मैं विदा लेती हूँ अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बैल आइकन को प्लिक कीजिए इससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके